दोस्तों आज की हमारी इस मूवी का नाम है दब्लू फेमिली जोकि ट्रू इवेंट से इंस्पारड है जिसमें एक आदमी कुछ लड़क्यों को कई सालों तक बेस्मेंड में केद रखता है लेकिन क्यू ये तो आपको पूरा वीडियो देखने पर ही पता चलेगा तो आएए चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं मूवी की शुरुआत में अर्मांडो नाम का एक आदमी अपने सामने डैनिंग टेबल पर बेटी हुई एक लड़की को अपने बच्पन की स्टोरी सुना रहा था कि किस तरह से उसकी मान ने आत्म हत्या कर ली और उसे और अकेला छोड़कर चली गई अर्मांडो आगे ये बताता है कि ब्लू कलर प्यार का कलर होता है ऐसा उसकी मा कहा करती थी और इसी तरह वो ब्लू आसमान के नीचे ब्लू समंदर में समा गई और मारी गई अर्मांडो के सामने बेटी हुई इस लड़की का नाम था जूलिया और अर्मांडो इससे कहता है कि उससे जूलिया को देखकर उसके प्यार की याद आती है जैसा कि उसकी मा उससे किया करती थी फिर अर्मांडो जूलिया को ड्रिंक खतम करने का कहता है लेकिन हमें देखते हैं कि जूलिया पूरी तरह से बेडियो में लिप्टी हुई है अर जिससे कि अर्मांडो को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो पूरी डाइनिंग टेबल को गिराने के बाद में जूलिया को एक लात मारता है जिससे कि वो गिर जाती है और यह सीन यहीं पर कट हो जाता है। और फिर यह सिन भी यहीं पर कट होता है और हम देखते हैं कि अर्मांडो अपनी ओटो डिल की शौप में है जहां पर उसकी मुलाकात जैसी का नाम की एक खुबसूरत लखी से होती है जिससे वो बहला फुसलार कर उससे दोस्ति कर लेता है और फिर तभी वहाँ पर जूलिया कि मां आती है जूलिया के मिसिंग होने के प्रिंट आउट चिपकाने के लिए जिससे अर्मांडो उससे ले लेता है और उससे पूछता है कि जूलिया कब से गया भे जिस पर जूलिया की मां उससे कहती है कि जूलिया पिछले दो सालों से गया भे लेकिन उससे आज भी ऐस लगता है कि जूलिया जिन्दा है वो कभी ना कभी वापस जरूर आएगी जिसके बाद में अर्मांडो जेसिका को शाम को एक पार्टी में इन्वाइट करता है और फिर पार्टी में अर्मांडो जेसिका के पास आने की कोशिश करता है जिसके बाद में वो उसे भी भ्योश क करके अपने बेस्मेंट में ले आता है जूलिया के पास में होश आने पर जेसिका देखती है कि वो बंदी हुई है और इन जंजीरों से निकलना आसान नहीं है जेसिका अर्मांडो के आगे जट पटा रही थी लेकिन तभी अर्मांडो का छोटा भाई डेनिल वहाँ पर पास में अब यहां से निकलने के लिए एक रीजन है जिससे सुनकर जेसिका को कुछ पी समझ में नहीं आता है फिर सीन कट होता है और हम देखते हैं कि अर्मांडो जूलिया का ख्याल रखता है वो उसे डिनर लाकर देता है और वो से खुद अपने हाथों से नहलाता है फि यहाँ पर बेस्मेंट में जूलिया जेसिका को बताती है कि अर्मांडो अपनी एक फैमिली बनाना चाता है और वो अर्मांडो के बच्चे की मा बनने वाली है। डेनियल यह समझ नहीं पाता कि अर्मांडो के सामने ही अर्मांडो की बड़ी को लिक करने लगता है और फिर वो अर्मांडो को भी नीचे बेस्मेंट में जंजीरों से बांद देता है। अर्मांडो की बात सुनकर डेनियल भी उसकी बातों में आ जाता है और वो उसका साथ देने लगता है। और फिर अगले दिन अर्मांडो के घर पर जूलिया की मा आती है अर्मांडो के लिए लंच लेकर जिसे डेनियल भगा देता है और जूलिया की मा को डेनियल का बिहेवियर तोड़ा अजीब लगता है। फिर हम यह देखते हैं कि नीचे बेस्मेंट में अर्मांडो लड़कियों को पीट पीट कर उन्हें रिस्पेक्ट करना सिखा रहा था। पीट करते हैं कि वो बस अपने पेट में पल रहे बच्चे के लिए यह सब कर रही है क्योंकि यह बच्चा उसके पेट से ही जन्मेगा। फिर हम यह देखते हैं कि डेनियल नीचे जूलिया के पास आता है और जूलिया और बाके की लड़कियों को खाना देता है। जूलिया डेनियल से कहती है कि सब लड़किया ठीक से बातरूम में शौर लेना चाहती है क्योंकि वे सब ही यहाँ पर बहुत दिनों से हैं और वे ठीक से नहाई नहीं है। और फिर जब अर्मेंडो वहाँ पर आता है तो वो गल्स को अपने रूम में ले जाकर अपने रूम की बातरूम में नहलाता है और बातरूम में ही वो दोनों के साथ में इंटिमेड भी होता है लेकिन ये दोनों लड़किया कुछ भी नहीं कर पाती है। अब Armando हर संडे को सभी गल्स को बेस्मेंट से बाहर लाता था और सब साथ में breakfast करते थे एक family की तरह जहां पर Armando ये देखता है कि डेनियल और जूलिया कुछ ज्यादा ही close आ रहे हैं और जेसिका एक metal के चम्चे से बाहर गुजरने वाले लोगों को signal देने की कोशिश करती है लेकिन किसी को भी ये नहीं पता था कि Armando हर छुटे छुटे चीजों को notice कर रहा है और फिर breakfast करते time Armando जेसिका को breakfast से उठा कर एक room में ले जाता है और वो वहाँ पर उसका top फाड़ कर उसे जोड़ जोड़ से बेल्ड से पीटता है उसे मदद मांगने पर सबक सिकाने के लिए अब फिर हम ये देखते हैं कि ऐसे ही समय बीटता जाता है और जूलिया के पेट में उसका बच्चा अब बड़ा हो रहा था जूलिया को पता था कि यहाँ से निकलने में बस डेनियल ही उसकी मदद कर सकता है और वो उसे अपनी बातों में धीरे धीरे फसाने लगी थी लेकिन अगैन अर्मेंडो ये सब नोटिस कर लेता है और वो अपने भाई को समझाते समय उसके सर पर एक बोटल फोड देता है जिससे कि डेनियल घायल हो जाता है और फिर अर्मेंडो अपने छोटे भाई के उपर गरम-गरम कौफी भी डाल देता है अर्मेंडो की ऐसे हरकतों से डेनियल भी समझ जाता है कि उसका भाई mentally disturbed है जो की अपनी बात को मनवाने के लिए कुछ भी कर सकता है और वो अपने भाई को दोका देकर गल्स को बचाने की कोशिश में लग जाता है और फिर एक दिन डेनियल मोका पाकर अपने भाई अर्मेंडो को भेहोशी की दवाई देकर चुपके से उन तालों की चाबिया चुरा लेता है जो की नीचे गल्स के पेरों में बंदी हुई थी और फिर वो बेस्मेंट में जाकर गल्स को वो चाबिया दे देता है अर्मेंडो को जब होश आता है तो बेसमेंट से जूलिया जोर जोर से चिला रही थी और अर्मेंडो को ये लगता है कि शायद जूलिया को लेबर पेन हो रहा है और वो जल्दी ही बच्चे को जन्म देने वाली है अरमेंडो जल्दी-जल्दी पास के केमिस्ट की दुकान से दवएया लेने के लिए चला जाता है लेकिन उससे ये नहीं पता था है कि ये सरब बस एक नटक है जूलिया ने डेनेल के साथ में मिलकर ये प्लान बनाया था जूलिया और बाकी की लड़किया अर्मेंडो के जाने के बाद में डेनेल की दी हुई चाबी से अपने अपने जन्जीरों के ताले खुल रही थी लेकिन चाबिया इतनी सारी थी कि ताले खुल ही नहीं रहे थे जेसिका जेसेते से अपने ताले खोल लेती है और वो बाहर जाकर मदद मांगती है और उसे बाहर से एक आदमी गुजरतावा दिखाई देता है जो कि उसकी मदद करने अंदर आता है फिर वो आदमी बेस्मेंट में जाकर पुलिस को फोन करता है और वो बाकी लड़कियों के ताले भी खोलने में उनकी मदद करता है अब जैसे ही अर्मेंडो वापस आता है तो वो देखता है कि सभी लड़किया आज़ाद हो चुकी है और उनके पीछे पुलिस आकर उन्हें पकड़ लेती है अगले सीन में हमें देखते हैं कि जूलिया एक पार्क में है और वो अपनी बच्ची के साथ में खेल रही थी जो कि अब बड़ी हो चुकी है और उसे याद आता है कि अर्मेंडो उससे ये कहा करता था कि ब्लू कलर प्यार का कलर है लेकिन जूलिया के लिए ब्लू कलर उसे चीन ली जाती है पूरी दुनिया में हर दिन हज़र लोग लापता होते हैं और उनके सांसात नजाने क्या क्या किया जाता है मूवी में बताया गया है कि कैसे अर्मेंडो लड़कियों को केद करके रखता है अपनी खुद की खुशाल फेमली बनाने के लिए लेकिन ख जगर छोटे से पिंजरों में नहीं बलकि खुले आस्मान में हैं हम अपनी खुशियों के लिए किसी और की खुशी को क्यों कुर्बान करें आई होप दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया हो और हाँ अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो कमेंड में अपन